बिहार लगातार सुर्खियों में बना हुआ है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अब पलटेंगे कि तब पलटेंगे, बिग ब्रेकिंग चलाई जा रही है। राजनीतिक विश्लेषकों का कहना है कि बिहार की पॉलिटिक्स एक से दो दिन में पलटने वाली है, क्योंकि बिहार में मीटिंग का सिलसिला तेज हो गया है। लगातार एक के बाद एक मीटिंग की जा रही है। आपको बता दें कि सिंगापुर में इलाज करा रहे लालू प्रसाद यादव ने बिहार लौटते ही अचानक हाई लेवल मीटिंग बुला ली और इस मीटिंग को लेकर आदेश ये पारित किया गया कि अगर सभी विधायक इस मीटिंग में मौजूद नहीं रहे तो उन पर एक्शन होगा, जिसके तुरंत बाद नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने भी सचिवालय में मीटिंग की है। अब इसकी भनक जैसे ही भारतीय जनता पार्टी को लगी, बीजेपी ने भी मीटिंग बुला ली है। मीटिंग बुलाकर भारतीय जनता पार्टी ने अपने सारे विधायकों और सांसदों को लाइन हाजिर कर दिया है। अब इस मीटिंग के दौर से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बिहार में कितना बड़ा खेला होने वाला है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी नीतीश कुमार को लेकर कभी किसी तरह का कोई रिस्क नहीं लेती। आपको याद होगा कि जब मोदी सरकार 3.0 का गठन होने वाला था, तब नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव एक ही फ्लाइट से पटना से दिल्ली पहुंचे। दिल्ली पहुंचते ही तेजस्वी यादव ने बयान दे दिया कि चाचा पलटी मारने वाले हैं। एक तरफ तेजस्वी यादव का बयान निकलकर सामने आया, वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी ने एक तरीके से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को दिल्ली में नजरबंद कर दिया। तब खबर भी निकलकर सामने आई थी और तो और बिग ब्रेकिंग चलाई गई थी। नहीं याद है तो दिखा भी देती हूं। देखिए, इसमें लिखा है कि कैबिनेट गठन के बाद पटना लौटेंगे नीतीश, पीएम के शपथ तक दिल्ली में रहेंगे मौजूद, शपथ तक दिल्ली में रहेंगे नीतीश कुमार। तो नीतीश कुमार गए तो थे एनडीए की बैठक के लिए, लेकिन उन्हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीसरी बार शपथ तक के लिए वहीं रोक दिया गया। कहा गया कि आप बिहार तभी वापस जाएंगे जब सरकार का गठन हो जाएगा, कैबिनेट का गठन हो जाएगा। अब भारतीय जनता पार्टी के इस कदम से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि नीतीश कुमार पर बीजेपी किसी तरह का कोई भरोसा नहीं करती है। एक तरफ खबरें निकलकर सामने आई कि अगर बिहार गए नीतीश कुमार तो वो पलट जाएंगे, वहीं दूसरी तरफ बिहार जाने से ही नीतीश कुमार को रोक दिया गया। अब एक बार फिर से कुछ वैसा ही होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि नीतीश कुमार साइलेंट गेम कर रहे हैं और आरजेडी के संपर्क में है, तेजस्वी यादव से मीटिंग कर रहे हैं। ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि क्या बिहार में तख्तापलट होने वाला है, क्योंकि बीजेपी की भी मीटिंग हो रही है, आरजेडी की भी मीटिंग हो रही है, इससे सस्पेंस बढ़ता जा रहा है। खबर देखिए नवभारत टाइम्स की, इसमें लिखा भी हुआ है कि बिहार में सत्ता पलट की आहट, नीतीश तेजस्वी की मुलाकात और आरजेडी बीजेपी की बैठकों में बढ़ा सस्पेंस है। तो नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की जो सचिवालय में मुलाकात हुई, वो तो एक तरीके से औपचारिक मुलाकात थी। आपको बता दें, आठ महीने के बाद तेजस्वी और नीतीश ने मीटिंग की है और इस मीटिंग के तहत मुख्य सचिव की नियुक्ति होनी थी। तो नियुक्ति तो हो चुकी है, तेजस्वी और नीतीश की मुलाकात भी हो चुकी है, लेकिन बवाल तो इस बात को लेकर खड़ा हो गया है क्योंकि इस मीटिंग के आगे पीछे rjd और भारतीय जनता पार्टी ने हाई लेवल मीटिंग बुलाई है और ये मीटिंग अचानक बुलाई गई है और इस मीटिंग में सारे विधायकों और सांसदों को लाइनहाजिर कर दिया गया है। अब इससे बिहार में सस्पेंस बढ़ता जा रहा है और क्यों सस्पेंस बढ़ता जा रहा है, खबर में आगे जो लिखा हुआ है वो और भी ज्यादा चौंकाने वाला है, इसलिए ध्यान से सुनेगा। देखिए, नव भारत टाइम्स की आगे खबर में आगे लिखा हुआ है कि लालू ने विधायकों को बुलाया, उधर नीतीश तेजस्वी की मुलाकात हो रही थी और इधर लालू यादव ने विधायकों को बैठक के लिए बुला लिया। बैठक में उपस्थिति अनिवार्य है। विधायकों के साथ विधान परिषद के सदस्य और विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी भी रहेंगे। सिंगापुर में स्वास्थ्य जांच कराकर लौट कर लालू ने हड़बड़ी में मीटिंग बुलाई है और इस बैठक की जरूरत क्या थी इसका लोग आकलन कर रहे हैं। कयास लगाए जा रहे हैं कि नीतीश कुमार ने फिर पाला बदलने का मन तो नहीं बना लिया है, क्योंकि इलाज करा रहे थे और इलाज के बाद तुरंत वापस आते ही मीटिंग क्यों बुलाई गई, सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है। और इतना ही नहीं, जैसे ही rjd ने मीटिंग बुलाई और नीतीश और तेजस्वी की मीटिंग हुई, उसके तुरंत बाद भारतीय जनता पार्टी भी अलर्ट मोड में आ गई है। बीजेपी ने भी मीटिंग बुलाई है और सारे सांसदों और विधायकों को लाइनहाजिर कर दिया है। देखिए, खबर में आगे लिखा भी हुआ है कि भाजपा ने भी जुटाए सांसद और विधायक। इसी बीच दिन भर की गतिविधियों का सस्पेंस भाजपा ने भी बढ़ा दिया है। भाजपा ने भी अपने विधायकों सांसदों के साथ मंगलवार को मीटिंग की है। बताया गया कि सदस्यता अभियान के सिलसिले में बैठक थी, पर जिस तरह केंद्रीय मंत्रियों, सांसदों, विधायकों और विधान परिषद सदस्यों का जुटान हुआ, उससे सबके कान खड़े हो गए हैं। लोग इसे भी तेजस्वी और नीतीश की मुलाकात की भीतर बात से जोड़कर देख रहे हैं, क्योंकि तेजस्वी और नीतीश कुमार की जो मुलाकात हुई है उसमें सिर्फ मुख्य सचिव की नियुक्ति नहीं हुई है, बल्कि जातिगत जनगणना से लेकर आरक्षण पर भी बातचीत हुई है। इसके बाद से भारतीय जनता पार्टी को यह तो समझ में आ गया है कि बिहार में कितना बड़ा खेल चल रहा है, क्योंकि 2022 में इसी तरीके से नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की दो से तीन मीटिंग हुई, उसके बाद तख्तापलट हो गया। अब ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि क्या एक बार फिर से तख्तापलट होने वाला है, क्योंकि खबरें तो ये भी मौजूद हैं कि जेडीयू के विधायक लालू प्रसाद यादव के संपर्क में हैं और लगातार मीटिंग पर मीटिंग कर रहे हैं।
ऐसे में सिर्फ हम आपको खबरें नहीं दिखा रहे हैं कि बिहार में कुछ बड़ा होने वाला है, बिहार ट्रेंड कर रहा है, क्योंकि बिहार को लेकर नीतीश कुमार ने अपना साइलेंट गेम शुरू कर दिया है और नीतीश कुमार के साथ जो हुआ है ऐसे में नीतीश कुमार पलटी मार सकते हैं। खबरें भी मौजूद हैं, कुछ खबरें आपको दिखा देती हूं कि कैसे पैटर्न काम कर रहा है। देखिए एबीपी की खबर, इसमें लिखा हुआ है कि नहीं मिला रेल पलटी मारेंगे नीतीश कुमार। तो जब बड़ा मंत्रालय नहीं मिला और जेडीयू के ही सांसद विधायक नाराज हो गए, तब भी खबर निकलकर सामने आई थी कि नीतीश कुमार पलटी मार सकते हैं। एक और खबर देखिए, इसमें लिखा है कि विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिला तो नीतीश फिर मारेंगे पलटी। तो नीतीश कुमार स्पेशल स्टेटस को लेकर कैसे अड़े हुए थे, कैसे भारतीय जनता पार्टी से लगातार डिमांड कर रहे थे, आप अच्छे से जानते हैं। अब इस पर भी भारतीय जनता पार्टी ने जब इनकार कर दिया तब भी खबर निकलकर सामने आई कि नीतीश कुमार पलटी मार सकते हैं। फिर खबर निकलकर सामने आई कि सावन के महीने में नीतीश कुमार पलटी मार सकते हैं। तो तब तो नीतीश कुमार ने पलटी मारी नहीं, लेकिन अब पानी सिर के ऊपर निकल चुका है। केसी त्यागी ने इस्तीफा दे दिया है और लगातार मीटिंग पर मीटिंग हो रही है। तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार ने मीटिंग की है और इस मीटिंग के बाद नीतीश कुमार ने बड़ा फैसला लिया है। आपको बता दें, अचानक आईएएस और आईपीएस का तबादला कर दिया गया है। देखिए खबर भी मौजूद है, नवभारत टाइम्स की खबर में लिखा हुआ है कि बिहार में कुछ होने वाला है क्या, नीतीश सरकार ने फिर की आईएएस अफसरों की ट्रांसफर और पोस्टिंग। तो नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव से मीटिंग के बाद इतना बड़ा फैसला अचानक क्यों लिया है, सवाल खड़ा होता है। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार ने जिस मुख्य सचिव की नियुक्ति की है वो भी लालू प्रसाद यादव का करीबी है। नीतीश कुमार का भी करीबी है, लेकिन उससे ज्यादा लालू प्रसाद यादव का करीबी बताया जाता है। देखिए खबर भास्कर की, इसमें लिखा हुआ है कि बिहार के नए मुख्य सचिव बनाए गए आईएएस अमृतलाल मीणा उन्नीस सौ अट्ठानवे बैच के आईएएस ऑफिसर हैं। लालू यादव के बाद सीएम नीतीश के भी काफी से ज्यादा करीबी हैं। तो आप देख सकते हैं कि लालू प्रसाद यादव के भी करीबी हैं, नीतीश कुमार के भी करीबी हैं। ऐसे में नीतीश कुमार ने किस कॉन्फिडेंस के साथ इस मुख्य सचिव को नियुक्त कर दिया है, सवाल खड़ा होता है, क्योंकि मुख्य सचिव आदेश पारित करके मुख्यमंत्री पर भी दबाव बना सकता है। तो नीतीश कुमार कितना कॉन्फिडेंट है और लालू प्रसाद यादव के कितना करीब आ चुके हैं, इस नियुक्ति से भी आप अंदाजा लगा सकते हैं। अब ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि क्या नीतीश कुमार ने एक बार फिर से पलटने की भूमिका तैयार कर ली है, क्योंकि नीतीश कुमार ने पहले कहा था कि मर जाएंगे और भारतीय जनता पार्टी के साथ नहीं जाएंगे, तब कसम खाई थी और पलटी मार दी। अब क्या एक बार फिर से पलटी मारेंगे, भारतीय जनता पार्टी से होकर आरजेडी के साथ गठबंधन करेंगे? क्या बिहार विधानसभा चुनाव के पहले नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला लेंगे? इस सवाल के जवाब में इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को लाइक करें, Subscribe करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।